दोस्तों आज तारिक है 11 परवरी 2022 और आई चलते हैं बिहार सुभा की ताज़ा खबरों क्यूर लेकिन उसे पहले दोस्तों अगर आपते हैं अविद्ध के सैनल को सब्सक्राइब नहीं के दो कर ले जिससे कि आपको बिहार सुभा की ताज़ा खबर रोजाना मिलती रहे पहली और बड़ी खबर गुरुवार को राज़त की राष्टी कारिकारने के बैठक होई पट्टा के पांच सीतारा होटल मौरिया में इसका आयोजन किया गया लालू यादब देजबर्दाप ते जस्वी सहित कई दिगर नेता पहुचे थे बैठक में राष्टी अध्यक् प्रदानमंत्री मोदी ने सियम नितिष को बड़ा समाजवादी नेता बताया कहा कि लोहिया के समान नितिषकौमार है प्रदानमंत्री मोदी ने यूपी विदानसवाज सुनाओं से पहले दिए इंटर्व्यू में एक साथ बिहार और उतरपर देश दोनों को साध लिया अपने इंटर्व्यू में प्रधानमंतरी मोधी ने बिहार के मुख्यमंतरी नेतीष कुमार को महान समादवादी नेता-राम-मनोहर, लुहिया और जौर्ज फelnान्डिस के समखत छला कर खड़ा कर दिया। अब जब देश के प्रधारमंत्री मोदी नितीस कुमार को इतना बड़ा वो होता दे रहे तो फिर बीजेपी और जेडियू के दूसरे नेता अपनी तलकी को बोलाकर अपने बड़े नेताओं की तारिफ में जुट गए बिहार के 24 जिलो में बारिस का लट बिहार में एक बर फिर बुदावानी से लेकर हरकी बारिस का मौसम बन रहा पुर्वानुमान के मताविक अगले 48 घंटे में राजी के 24 जिलो में बारिस का सिस्टम एक्टिव होगा इस दोरान गरज और आकासी बिजली का भी प्रभाव द दराई छेतर से होकर गुजरने से उत्तर पस्चिम बिहार के 5 जिले पस्चिम चमपारन सिवान सारण पुरवी चमपारन गौपालगर जमें इसका खास असर देखनी को मिल सकता है अगली खबर भले ही 2020 के बिहार विधान सभा चुनाओं में जेडियू को जोरदार जटका लगा था और पार्टी मातर 43 सीटों पर सिमट गई थी लेकिन जेडियू ने पिछले 16-17 दिनों में जो धन संग्रा किया है वो रिकॉर्ड है दरसल पार्टी ने दावा किया है कि मातर 16-17 दिनों में उनकी पार्टी ने 100 करोड रुपे का चंदा इकटा किया है जेडियू नेता कहते है कि जो रासी कटी हुई उसे जेडियू नेताओं और कारकरताओं के साथ सा जंता ने अपने इक्छा से दे दी है इख वर बिहार में पावंदी घटते ही बढ़ने लगा कोरो में कोरोना की सक्टी में ज्ञूट देते ही संक्रवन की मामले बढ़ने लगे संक्रवन की बढ़ती रफ्तार बता रही है कि लोग कोविट प्रोटोकॉल को लेकर गंफीर नहीं है संकेत लापरवाही का दिखाई दे रहा गली ख़बर उतास जिले के डेरी सहर में 1871 में अस्थापित एतिहासिक धोब घड़े को देर रात चोर ले भागे यह डेरी सहर की प्लाचीर एतिहासिक धरोहर थी और सुबा जब लोग मौर्निंग बॉक के लिए निकले तो कुछ लोगों की नजर धूब घड़ी पर पड़ी तो देखा कि धूब घड़ी की धातु की फ्लेट वहां से गाइव है लोगों ने इसकी सूचन ततकाल पुलिस को दे दी है पुलिस मौके पर पहुँच कर इसकी जाज कर रही है डेरी ओन सौन के निकट रोड में आज भी लगभग देड़ सो बर्स पुरानी खड़ी का उप्योग उस लास्ति से आने जाने वारे लोग समय देखने के लिए किया करते हैं मुझपरपूर में 20 फरवरी को बुनियादी साक्षर्ता परिक्षा महतलित दलितवा अलप संक्षक अती पिछड़ा बर्ग अच्छर अंचर योजना के तहत साक्षर्ता किंद्रों पर बुनियादी साक्षर्ता परिक्षा कॉलेज प्रसासन ने इलक्षन का पूला सेटूल जारी कर दिया है इसमें इलक्षन के लिए 26 फरवरी की इसी निर्धारित कर दी गई है इससे पहले 22 फरवरी को औरियेंटेशन प्रोग्राम आयुजित किया जाएगा इसमें बी और बीस सेकेंड एर की छात्राओं के लिए 10 बजे से 10.30 बजे तक कबबक्त निर्धारित किया गया है अगली खुर मुझपरपूर में भारत सरकार की महत्तोकांची अस्मार्ट सिटी योजना में हो रही आनिया मित्ता के मामले में बिहार माना उधिकार आयोग ने मुझपरपूर डियम प्रनब कुमार और नगर आयो बिबेक रंचन मैत्रे को नियोटिस वेजा है आयोग ने इन दोनों से जबाब मांगा है बता दे कि अस्मार्ट सिटी योजना भारत सरकार की महत्तोकांची योजना है एक तरफ सरकार इस योजना में करोड़ों रुपे खर्च कर रही है वहीं जिले में इस योजना की हाल खसताहाल बनी है सड़क पर गड़े खोद कर कई दिनों तक उन्हें ऐसे ही छोड़ दिया जाता है आए दिन लोग गड़ों में गिरकर चोटिल भी होते रहे हैं अगली कबर बिहार में इंटर की तरह मैंटरिक परिक्षा में भी सोशल डिस्टेंसेंग का ख्याल रखा जाएगा पर एक और दूसरी सिट पर तो और तीसरी सिट पर एक परिक्षार्थी को बैठाय जाए जाएगा इखवर करनाटक के उडुपु में जारी हिजाब विबाद पर बुश्यो हिंदू परिसेद ने अपनी कड़ी प्रतिक्रिया दी बिहिप के केंद्रिय स्वयुक्त महामंत्री डॉक्टर सुरिंदर जैन ने इसे हिजाब जिहाद का नाम दिया मामला उडुपु के एक बिद्यालेक का है जहांकि कुछ लड़कियों के अस्कूल युनिफॉर्म की बजाए हिजाब पहन कर अस्कूल आने को लेकर धन्ना दिया गया है इससे अब बड़ा बिवाद खड़ा हो गया इधर बिहार में वही इस घर्टा को लेकर राजनीती तेज हो गई पुर्ब मुख्यमंत्री जेतर ना माजी ने ट्यूट किया है माजी ने इस प्रिबाद में लड़कियों का साथ देते वे ट्यूट किया अगर मजव अगर हिजाब थोपोगे तो हिजाब के खिलाप को अगर हिजाब लोचोगे तो हिजाब के साथ अगली खबर सीम नितियस कुमार ने बिधी विवस्त था और मध्य निशेद को लेकर उच्छतर ये समिक्षा बैटक की इस बैटक में बिहार के डीजेवी समित सभी चिलों के स्पी और अधिकारी आउनलाइन जुड़े थे प्यमंत्री के सामने सभी आधिकारीोंने law and order को लेकर अपनी प्रस्तुती दी इसके बाद सीमने सभी आधिकार को जरूरी दिशा निर्देश दी हैं सीमने अधिकारी को निर्देश देते हुए कहा कि फिर Вас delta सर्कार कीसरवोचे प्राथ्मिक्ता है अपराध्य यंद्रण में किसी प्रगार् की कोताहिं ना हो अपराध्य अनुसंधान कारे में तेजी लएक और इसे समय पूर्ण करें ताकि दोस्यों पर जल्द कारवाई हो सके रातरी घस्ति पैदल घस्ति में किसी प्रगार्की लख़र वाही ना हो बाम दलो और 24 बिधान सभा परिषत के छेतर के नेताओं के साथ बैठक के बाद बात करते हुए भोला यादब ने कहा कि राज़त ने कॉंग्रेस के बारे में तो फैसला कर ही लिया है और कहा कि लगबग सभी सीटों पर फैसला हो गया है जल्द ही उमिदवारों की गोशना क भी जाएगी और राज़त अब बिहार में अकेले ही चुनाव लड़ेगी अब बोटिंग के वीच बेस्ट यूपी पहुचे प्रदानमंत्री मोधी मोधी ने अपने भासन के सुरुवात में ही पहले चलन के बोटर्स को संबोधित किया और कहा कि पहले चलन के बोटर्स से समाई अचना करता हूँ अब दूसरे चलन के सुनाव अभियान का आगाज कर रहा है जो यूपी की विकास की नई उच्चायों पर पहुचाएगा जो यूपी को अपराच से मुक्त रखेंगे उसको ही बोट दिया जाएगा मैं चुनाव में लगे सभी क्रम्चार्यों का अबहार देता हूँ जो कतार में खड़े लोग अपनी ड्यूटी करने बोटिंग करने पहुचे हैं उनका भी धन्यवाद डबल इंजन की सरकार जो काम कर रही है उसको आगे बढ़ाते रहने की लिए सरकार काना बहुत जरूरी हो चुका है पहले ही महेंगाई से जूज रहे आम आदमी को एक और जटका लग सकता है अरपियाई के गवर्दन ने चेताबनी दिया कि मार्च तक महेंगाई पीक पर पहुचने की असंका है इसके अलावा आपका लोन भी फिलहाल सस्ता नहीं होगा ऐसा इसलिए क्योंकि रिजर पैंक को सबस्क्राइम ने कि